हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम blouse ka measurement lena सीखेंगे। तो सबसे पहले हमें जिस भी साइज़ के ब्लाउज़ बनाना है उस ब्लाउज़ को आप ले लीजिए और बंद करके, बटन को बंद करके आप रख लें। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर हमने एक कॉपी ले लिया है और पेन ले लेना है। तो यहाँ पर हम सारा कुछ लिख लेंगे, ब्लाउज़ की लंबाई और छाती, कमर, शोल्डर वगैरह वगैरह। तो जब हम blouse ka measurement लेंगे तो सारा कुछ जो है एक एक कर मेज़रमेंट ले करके लिखते जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने सारा कुछ नोट कर लिया है, आगे का गला, पीछे का गला, तो सब कुछ हम जो है, तो देखिए सबसे पहले तो हमें पीछे वाले पार्ट की लंबाई देखना है। पीछे पार्ट से हमें लंबाई देखना होता है, आगे के पार्ट से लंबाई समझ में नहीं आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे ब्लाउज़ की लंबाई साढ़े बारह इंच है। तो यहाँ पर हम साढ़े बारह इंच लिख लेंगे, लेकिन जब हम कटिंग करेंगे तो कटिंग में जो है हमको एक इंच बढ़ाना होगा। अगर आपका ब्लाउज़ तुरपाई वाला है, कमर की साइड में अगर आप तुरपाई करते हैं तो आपको दो इंच बढ़ाना होगा, क्योंकि देखिए डेढ़ इंच हम तुरपाई करेंगे और आधा इंच हमारा शोल्डर में सिलाया जाएगा, तो हमने टोटल दो इंच बढ़ाना है। अगर आप कमर की साइड में जो है अंडरग्राउंड सिलाई करते हो तो फिर आपको जो है सिर्फ एक इंच ही बढ़ाना होगा। और आप देखिए हम चेस्ट का मार्किंग यहाँ से चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे तो आप देख सकते हो कि एक साइड से दूसरी साइड का पार्ट हमारा पंद्रह इंच आ रहा है। तो पंद्रह को हम डबल करेंगे तो आप इंची टेप को इस तरीके से फोल्ड कर लें पंद्रह से, तो ये थर्टी इंच हो गया। इस तरीके से हमारा पूरा चेस्ट का फुल मेज़रमेंट पता चल जाएगा। लेकिन जब आप कटिंग करोगे तो आपको जो है थर्टी का जो है चौथाई पार्ट करना है। तो थर्टी का चौथाई हम कर लेते हैं, यानी कि थर्टी का हाफ किया तो पंद्रह और पंद्रह का हाफ फिर से आप कर लो तो साढ़े सात इंच हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है जब आप कटिंग करोगे कपड़े में तो आपको साढ़े सात लेना होगा और डेढ़ से दो इंच आप एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे, क्योंकि ये ये आपके ऊपर डिसाइड करता है कि आप कितना सिलाई में कपड़ा लेते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पर डेढ़ इंच ले लेना है तो टोटल हमारा हो जाएगा ये। जब आप कटिंग करोगे तो जो है यहाँ पर डेढ़ इंच हम प्लस कर लेंगे साढ़े सात, तो हमारा नौ इंच आ रहा है, तो हम नौ इंच पर कटिंग कर लेंगे। और इसी तरीके से कमर के साइड में आप देख सकते हैं कि हमारा बारह इंच है, तो बारह का हम डबल करेंगे तो चौबीस है, यार ये चौबीस हो जाएगा हमारा, तो यानी कि चौबीस साइज़ का कमर है इसका। तो जब हम कटिंग करेंगे तो चौबीस का फोर्थ करना है तो सिक्स इंच हो जाएगा और सिक्स में और आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है, एक नहीं, एक नहीं, डेढ़ या दो इंच आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच ले रहे हैं।
तो टोटल हम जब कटिंग करेंगे तो साढ़े सात पर कटिंग करेंगे कमर के। और शोल्डर अब हम यहाँ से देखिए दोनों साइड से जो यहाँ पर हमने सिलाई किया है, बाजू का जॉइंट है, वहाँ से आप देख लीजिए हमारा दस इंच है तो दस का आपको हाफ़ करना है, जितना भी आपका आ रहा है उसमें से आपको हाफ़ करना है। अब देखिए यहाँ पर हमें आ, देख लीजिए मोढ़ा का हम measurement ले रहे हैं, देखिए पाँच इंच आ रहा है इस तरीके से। तो इसी तरीके से आपको जो है सारे measurement ले लेना है। अब यहाँ पर हम गले का देखेंगे कितना है गला, तो इसके सिद्धांत से हम देख रहे हैं ये हमारा टोटल ये देखिए साढ़े पाँच इंच आ रहा है। तो साढ़े पाँच इंच हमारा गला है टोटल तैयार। लेकिन जब हम कटिंग करेंगे तो आधा इंच बढ़ा करके कटिंग करेंगे, क्योंकि हमारा शोल्डर में जो है सिलाई हो जाएगा, आधा इंच उसमें चला जाएगा, तो हमको आधा इंच बढ़ा लेना है, यानी कि हम छः इंच पर कटिंग करेंगे। और मोड़ा और शोल्डर में आपको प्लस नहीं करना है, सिर्फ आपको जो है गले में ऐड करना है और चेस्ट की साइड में, कमर की साइड में, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर जो है हम गले का बैक पार्ट का गला देखेंगे कि इतना है। तो यहाँ से आपको शोल्डर से इंची टेप रखना है। तो ये देख सकते हो आप कि साढ़े नौ इंच आ रहा है यहाँ से। आपका जितना भी जहाँ पर इंची टेप आ रहा है आप उतना लिख लें और उसमें से आधा इंच और ऐड कर लें। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए हमने हाफ इंच प्लस किया है। तो जब आप कटिंग करोगे तो आपको दस पर कटिंग करना होगा, क्योंकि और आधा इंच हमारा सिलाई में जाएगा इसलिए। आप देखिए यहाँ पर हमें ब्लाउज़ का स्लीव्स देखना है। तो यहाँ पर जो हमारी स्लीव्स का जॉइंट पार्ट है वहाँ से इंची टेप रखना है। तो ये हमारा साढ़े तीन है, तो साढ़े तीन में से आपको एक इंच प्लस करना है। अगर आप तुरपाई वाली स्लीव बनाते हो तो आपको डेढ़ इंच जो है प्लस करना होगा। तो ये हमारी जो इसमें हमने लेस लगाया है तो आधा इंच हमारा सिलाई में जाता है। ये अस्तर वाला ब्लाउज़ है तो हम मशीन से जॉइंट करते हैं तो इसमें सिर्फ आधा इंच आता है एक साइड से, और शोल्डर के साइड में से आधा इंच आता है, यानी कि एक ही इंच आपका जाएगा। तो अब जो है चौड़ाई के साइड में देखेंगे हम अस्तीन की कितना चौड़ाई है। तो अब देखिए यहाँ से हम इंची टेप को रखेंगे तो आप देख सकते हो कि हमारा ये लगभग लगभग साढ़े चार इंच है। और जब आप स्लीव की कटिंग करोगे तो आपको इसमें इधर भी ऐड करना होगा लगभग डेढ़ या दो इंच।
तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से blouse ka measurement लेकर के तब ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं तो आपका ब्लाउज़ परफेक्ट कटिंग होगा।